हेलो दोस्तों, तो अपनी वीकली सीरीज के अंदर आज हम बात करेंगे ओल्ड स्पाइस एम्बर फ्रेग्रेंस के बारे में हाई गाईस, वेलकम बाक, दिस इस अंशुल भाटिया और यूर वाचिंग पर्फुम बीस्ट तो फ्रेंट्स, जो ये ओल्ड स्पाइस का एम्बर फ्रेग्रेंस है, ये एक बहुती स्वीट और फ्रूटी टाइप सा फ्रेग्रेंस है और अगर मैं इसकी कैटेगरी के बारे में बताऊं, तो मैंने इसको यूनिसेक्स की कैटेगरी में रखा हुआ है उसका reason क्या है क्योंकि जो इसकी vibes है जब आप इसको लगाएंगे या smell करेंगे या कहीं पे भी test करेंगे तो जो इसकी खुश्बू है वो कुछ इस तरीके की आती है बहुत ज़ादा young और peppy types अगर इसको थोड़ा और explain करके आपको बताऊं जिससे आप इसको connect कर पाएं तो कभी आपने students को जो high school boys and girls होते हैं जब कभी crowd में खड़े हुए होते हैं तो उनसे जैसी खुश्बू आती है इसका जो first impression है वो बिल्कुल वैसा ही है क्योंकि इसके अंदर बहुत juicy और fruit notes को इस्तिमाल किया गया है जिसके अंदर raspberry है, blackberry है और plum है और अगर इसके dry down की बात करूँ तो जो इसका dry down है वो आपको कहीं न कहीं fusion chewing gum की याद भी दिलाएगा क्योंकि उससे like मेरी भी school की जो यादे हैं वो बहुत ज़्यादा तरो ताजा हो गई fusion जो chewing gum थी वो बहुत ज़्यादा popular थी और उसका जो एक taste है वो बहुत ही juicy और fruity type सा है और यह जो fragrance है यह बहुत ही कमाल का fragrance है अगर मैं इसको बताऊं जितने भी यह school going students है college going students मुझे मेरे comment box में पूछते हैं कि आप एक ऐसा डियो बताईए कोई एक ऐसी fragrance बताईए जो कि वो बिना सोचे हुए बिंदास school के अंदर या college के अंदर लगा के जा सकते हैं इसे very you can say very young school going and like very teenaging kind of a fragrance और भी बहुत सारी ऐसी चीजे हैं जिनके साथ आप इस fragrance को associate कर सकते हैं just like scented erasers जो छोटे बच्चे school लेके जाते हैं different fruit flavored chewing gums और जो इसका behavior है इस डियो का वो भी कुछ वैसे fruit flavored chewing gum जैसा ही है क्योंकि जब हम chewing gum खाते हैं तो आपने notice किया होगा जो शूरू वाला जो एक cracks होता है या जो शूरू वाला के impression आता है वो बहुत ही जादा juicy, fruity और मिठास से भरा हुआ होता है तो जो ये fragrance है इसकी भी शुरुवात कुछ वैसी है लेकिन chewing gum के अंदर भी थोड़ी देर के बाद जब वो मिठास खतम हो जाती है तो पीछे वो कुछ rubber type सा substance बच जाता है तो इसका भी जो dry down है या जो leftover है इस डियो का वो भी कुछ ऐसा rubber नुमा ही है like full of raisins, just like amber occasions की अगर बात करूँ तो जो मुझे occasions इसको लगाने के समझ आते हैं वो हैं सिर्फ और सिर्फ casual occasions that too for school going, college going or teenagers अगर age group की बात करूँ तो जो मुझे age group समझ आता है that is maximum till the age of 24 to 25 but still if you have taste for sweet, juicy or like very fruity kind of fragrances तो आप इसको try करके देख सकते हैं longevity की अगर बात करूँ तो longevity मेरे उपर तो बहुत अच्छे impressive भी इसने काम किया है skin के उपर जो मुझे longevity मिली है वो करीबन 4 गंटे के आसपास मिली है और clothes के उपर भी it is more or less same और जो मुझे उसका reason समझ आता है like इसकी जो base notes है उसके अंदर vanilla और ember को use किया गया है और इसकी जो price है वो आपको MRP मिलती है 249 rupees for 140 ml लेकिन different websites के ओपर ये आपको 225 के आसपास मिल जाएगा which I feel is like in lines with the other competitive brands Fog है उसमें Wildstone है, X है और friends Old Spice से related आपको एक बहुत interesting fact बताता हूँ वो ये है कि originally तो Old Spice को Shelton Company ने 1934 में start किया था लेकिन जो इसके present owner है वो है Procter & Gamble लेकिन India के अंदर इसको Rubicon Formulations Manufacture करती है अगर आपको ये fact पसंद आया हो और अगर आप इस giveaway के winner बनना चाहते हैं और इसी video के through अगर आपने हमारे channel को check किया है तो एक छोटा सा request कि आप subscription को consider जरूर कीजिए इस channel को subscribe जरूर कीजिए और इस video को like, comment और share करना भी मत भूलिए तो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ मेरा आज का video जो कि Old Spice के Ember Fragrance के ओपर बेस था आपको पसंद आया होगा आपको ये video कैसा लगा do let me know in my comment box और giveaway में participate करना भी मत भूलिए so before perfume be signing off I just want to say बहकते रहिए, मुस्कुराते रहिए till next time enjoy life, take care